बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री सतगुरु महाराज की। विरोध सारा भान के बताया एक दीन, मारा सक शैतान को तब ही ल्याया आकीन, तब ही ल्याया आकीन। प्राणधार आत्मसंबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने सुना कि श्री जी आकोट के बाद बुढ़ानपुर होते हुए रामनगर पहुंचे हैं। रामनगर में सुखदेव ब्राह्मण जो कि उदयपुर के रहने वाले थे पर बराड़ नाम के परगने के अधिकारी थे, उनका प्रेम भाव भी देखा। हरि सिंह जी की सेवा और उस सेवा के पश्चात जो उनकी लौकिक कामना थी उस प्रसंग को भी जाना। और अंतिम में हमने सुना कि किस तरह से औरंगजेब बादशाह ने अपने सेनापति पुरदल खान को आदेश दिया कि रामनगर में कोई वैरागी आए हैं, उनके विषय में पता करो। उसने शेख खिदर को भेजा और शेख खिदर जी की तरफ से श्री जी से मिलने के लिए भिखारी दास गए। उनसे किस तरह की बातें हुई वो भी हमने संक्षेप में सुनी। कहते हैं विरोध सारा भान के बताया एक दिन, वेद कतेब दोनों पक्ष के विरोध को समाप्त करके धर्म की एक सच्ची परिभाषा के विषय में बताया। वर्तमान में यह कहीं न कहीं विवाद का विषय बना रहता है कि कौन सा धर्म श्रेष्ठ है, धर्म कितने प्रकार के हैं, ऐसे ऐसी बातें होती है, या धर्म किसे कहते हैं। स्कूल में जब पढ़ाया जाता है तो स्कूल के पाठ्यक्रम में तो यह शामिल किया जाता है कि दुनिया में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन इत्यादि ये प्रमुख धर्म हैं और इनकी बहुत सारी शाखाएं हैं, संप्रदाय रूपी ऐसी बात बताई जाती है। जबकि वास्तविकता ये है कि धर्म एक ही है।
मनुष्य में जो स्वाभाविक गुण होने चाहिए उन गुणों को धारण करना ही धर्म कहलाता है। ध्रिय धारणे धातु से धर्म शब्द बना है। जैसे पानी का गुण कर्म स्वभाव होता है, जैसे कहा जाता है कि शुद्ध पानी का अपना रंग नहीं होता है, कोई अलग से स्वाद नहीं होता है, गंध नहीं होता है, कोई आकृति नहीं होती है, तो ये पानी का धर्म है। इसी तरह से मनुष्य मात्र का एक धर्म है, उसमें भी एक सामाजिक धर्म हो जाता है व्यवहारिक रूप से, और एक आत्मा का धर्म है। और जितने भी मत मतांतर हैं, संप्रदाय हैं, वे सब कुछ तो परंपराएं हैं, कुछ अंधविश्वास है और कुछ केवल भाषा का फर्क है। कहा जाता है कि एक पीढ़ी का आडंबर दूसरे पीढ़ी की परंपरा बन जाती है। एक पीढ़ी का आडंबर दूसरी पीढ़ी की परंपरा बन जाती है। अब जब हम वास्तविक धर्म की पहचान करते हैं वेशभूषा और भाषा से ऊपर उठ करके, तभी हम जान लेते हैं कि जितने भी मत मतांतर हैं बहुत सारे, जिसको हम कोई हिंदू कहता है, कोई मुस्लिम, कोई सिख, कोई ईसाई, ये केवल मत मतांतर है, इतनी बात हमें समझ में आती है। श्री जी ने इसी तरह से शेख खिदर और उनके साथ में गए हुए उनके कुछ सहयोगियों को वेशभूषा और भाषा के बंधन से ऊपर उठकर दोनों पक्ष का तुलनात्मक रूप से निवारण किया। तो श्री जी ने कतेब पक्ष के जो विशेष 22 प्रश्न लिखे हुए थे, लगभग लगभग सभी जगह उन्हीं 22 प्रश्नों की चर्चा होती है, क्योंकि इन प्रश्नों में पूरे कतेब पक्ष का एक मूलभूत सिद्धांत समावेश हो जाता है उनका। इसी तरह से भागवत से संबंधित 40 प्रश्न लिखे हुए, इसमें पूरा भागवत समाविष्ट हो जाता है। तो दोनों का एकीकरण करके जब सुनाया, अब उनको बात समझ में आई। शेख खिदर के पास गए और जाकर के सारी हकीकत बताई। क्या कहा? कहते हैं, मैं देखा हादी जमाने का, शेख खिदरे पूछा तब।
भिखारी दास जी ने कह दिया कि मैंने तो जमाने के हादी को देखा है। हादी का अर्थ क्या होता है? वैसे शाब्दिक अर्थ में हम ऐसे समझ सकते हैं कि हादी का अर्थ हिदायत देने वाला। हिदायत मतलब मार्गदर्शन अथवा दिशा निर्देश, जिसको हम हिंदू परंपरा में अथवा जिसको हम सनातन मत कहते हैं, ऐसे परंपरा में जिनको सतगुरु कहा जाता है, उन्हीं के लिए हादी शब्द का प्रयोग हुआ है। तो भिखारी दास जी ने कहा कि मैंने तो अपने आँखों से जमाने के हादी को देखा है। जमाने का हादी का मतलब क्या है? जमाना मतलब समय। आखिरी समय में जो सबको सही मार्गदर्शन देने वाले हैं, अध्यात्म का सही दिशा निर्देश देने वाले हैं, ऐसे हादी जिनको कुरान में आखिरुल इमाम मुहम्मद मेहदी साहिब जमाम कहा है, मैंने उनको देखा है। तो शेख खिदर ने पूछा कि आप इतने यकीन के साथ कैसे कह सकते हो, क्योंकि वो तो हिंदू है, भिखारी दास हिंदू हैं, और कोई हिंदू व्यक्ति आकर के ये कहे कि मैंने तो आखिरुल इमाम मुहम्मद मेहदी को देखा है या उनको पहचाना है, तो किसी को भला कैसे विश्वास होता। शेख खिदर ने भी शंका जाहिर की कि आप इतने दावे के साथ कैसे कह सकते हो। तो अब जो भी बात सुनी थी श्री जी से वो सारा उन्होंने बताया। कहते हैं तब सवाल कहे कुरान के और भागवत के प्रश्न। कुरान के जो सवाल थे, जिनको मैंने पहले ही कहा 22 प्रश्नों की बात, अब उन 22 प्रश्नों में विशेष रूप से क्या क्या है आगे वर्णन करते हैं। और भागवत के जो 40 प्रश्न हैं वो कौन कौन से हैं। वैसे मुझे लगता है कि आप सबने स्वामी जी के द्वारा लिखित बीतक की टीका तो पढ़ी ही होगी। इसमें स्वामी जी ने भागवत के 40 प्रश्नों का विवरण दिया है कि वे प्रश्न कौन कौन से हैं। इसी तरह से ज्ञानपीठ से प्रकाशित एक छोटी सी लघु पुस्तिका है ज्ञान मंजूषा, उसमें भागवत के 40 प्रश्न भी हैं, वेदांत के 15 प्रश्न भी हैं और वेद के कठिनतम 25 प्रश्न भी उसमें हैं उत्तर के साथ में। तो उन दोनों प्रश्नों को, दोनों प्रश्न का मतलब वेद पक्ष और कते पक्ष के, भागवत और कुरान के दोनों के प्रश्नों को रखकर दोनों प्र-, के प्रश्नों का उत्तर देते हुए भिखारी दास जी ने शेख खिदर को समझाया, इनको खोल के कर दिया दिल रोशन। दोनों के रहस्य को खोलकर शेख खिदर के हृदय में ज्ञान का प्रकाश कर दिया। अब क्या कह रहे हैं? सातों निशान कयामत के कयामत के सात निशान कौन कौन से, हम इसी वर्ष की बीतक में भी कम से कम दो तीन बार तो सुन चुके हैं, एक बार तो पूरी व्याख्या भी सुन चुके हैं कि किस तरह से आजूज माजूज दिन और रात, जिसको हम समय भी कह सकते हैं, काल भी कह सकते हैं, मृत्यु भी कह सकते हैं, कैसे प्रतिदिन मनुष्य को काल कवलित कर रहे हैं, अर्थात मृत्यु का ग्रास बना रहे हैं। किस तरह से ईसा रूह अल्लाह का आगमन हुआ है, उन्होंने दो तन कैसे धारण किए हैं, असराफिल ने आकर के किस तरह से सूर फूंका है, पश्चिम दिशा से मगरब से सूर्योदय होने का क्या तात्पर्य है, और साथ में दावतुल अर्ज नाम का जो जानवर है, मनुष्य के अंदर की पाशविक प्रवृत्तियां, पहाड़ी बैल के सींग, सुअर की जैसी आंख, हाथी के जैसे कान, मुर्गे की जैसी गर्दन, शेर की जैसी छाती, गीदड़ की जैसी पीठ, ये सब किस तरह से मानव में ही है। ऐसे ऐसे कयामत के सातों निशान के विषय में उन्होंने बताया। अब इतना होने पर बहुत सारी बातें तो समझ में आई शेख खिदर के, फिर भी कहीं ना कहीं ये संशय बना हुआ था कि एक हिंदू होकर के ये कयामत के रहस्यों को कैसे खोल सकता है, क्या कारण हो सकता है। कहते हैं हकीकत मार्फत के खोल दिए सब द्वार, तब शेख की सुध गई करने लगा विचार। हकीकत और मारिफत के जब भेद खोल दिए तो शेख खिदर की सुध बुध चली गई कि इतना ऊंचा ज्ञान कोई कैसे प्राप्त कर सकता। अभी तीन ही दिन तो हुए थे गए हुए, तीन दिन तीन रात तक की चर्चा में भिखारी दास जी को इतनी बात समझ में आ गई थी कि श्री जी की कृपा से तारतम्य ज्ञान के माध्यम से वे भागवत और कुरान के गहरे रहस्यों पर चर्चा कर रहे थे, इसलिए उन्हें आश्चर्य हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है। लेकिन अब भिखारी दास के साथ में दो लोग और गए थे, एक का नाम था सैयद अब्दुल रहमान और दूसरे का नाम था रघुनाथ। दोनों एक एक पक्ष की साक्षी देने के योग्य थे। तो सैयद अब्दुल रहमान ने ये साक्षी दे दी कि हाँ, ये जो बात कह रहे हैं ये सही कह रहे हैं, जिन फ़कीर से हम मिलने गए थे उन्होंने ये सब बातें बताई। दोनों ने ये बात बता दी कि जो भी बातें हैं, जो भी बात भिखारी दास जी कर रहे हैं वे सत्य हैं। तो शेख खिदर के मन में जो थोड़ा बहुत संशय था, अज्ञानता था थी, वो सारी समाप्त हो गई। अब उन्होंने इच्छा व्यक्त की कि मुझे भी उनसे मिलना है। कहते हैं तुम चलो उतही करावे दीदार, जो देखो हकीकत उनकी तो पाओ परवरदिगार।
भिखारी दास जी ने कहा, साथ में उन दोनों ने भी साक्षियां दी, सैयद अब्दुल रहमान और रघुनाथ ने, कि यदि आप भी जाना चाहें तो हम आपको लेके जाएंगे, उनका दर्शन कराएंगे, और यदि आप उनकी वास्तविकता को समझेंगे, देह भाव से न देख करके कि ये तो केवल एक हिंदू वैरागी हैं, हिंदू वैरागी होकर के कते पक्ष की चर्चा कर रहे हैं, इससे ऊपर उठ करके यदि आप वास्तविकता को समझना चाहें तो आपको पता चलेगा कि यही वास्तव में परवरदिगार अर्थात अल्लाह की सूरत है। ये चौपाई हम या उन प्रत्येक सुंदर साथ के लिए सिखापन है जो श्री प्राणनाथ जी को किसी लौकिक व्यक्तित्व के रूप में देखते हैं, संत कवि या महापुरुष की श्रेणी में खड़ा करते हैं। यहाँ स्पष्ट रूप में क्या कहा जा रहा है, तो पावे परवरदिगार। परवरदिगार मतलब अल्लाह ताला, जिसको हम हिंदी भाषा में अथवा संस्कृत निष्ठ शब्दों में अक्षरातीत पूर्ण ब्रह्म परमात्मा कहते हैं। श्री जी के लिए इन शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है। मुझे लगता है कि जब प्रसंग चल ही रहा है तो हमें प्राणनाथ जी के स्वरूप की वास्तविकता को भी इसी प्रसंग के साथ में जान लेना चाहिए, समझ लेना चाहिए। वैसे आगे पन्ना जी की लीला में भी बहुत सारे प्रसंग या बहुत सारे प्रमाण हमें जानने को मिलेंगे। सबसे पहले हम ये समझें कि प्राणनाथ जी कौन हैं। 2008 की बात है, हम लोग ज्ञानपीठ के विद्यार्थियों का एक समूह हरिद्वार गए हुए थे। वो हरिद्वार जहां श्री जी विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक स्वरूप के रूप में जाहिर हुए। आज भी आप इंटरनेट में खोजेंगे, कुंभ मेले का इतिहास यदि आप पढ़ना चाहें तो इंटरनेट में इतनी बात तो बताई गई है कि विक्रम संवत 1735 के कुंभ के मेले में यहाँ पर प्राणनाथ जी ने सभी के साथ शास्त्रार्थ किया था और विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक के रूप में वो जाहिर हुए थे। इतनी बात इंटरनेट में भी उपलब्ध है और ऐसा नहीं कि किसी सुंदर साथ ने अपलोड किया है, उनके पास कहीं ना कहीं से डाटा उपलब्ध हुआ ही होगा। लेकिन उस हरिद्वार में जाने के बाद वहाँ एक मंदिर है जिसको हम भारत माता मंदिर कहते हैं। भारत माता मंदिर में बहुत सारे बहुत सारी मूर्तियां हैं, उन्हीं में से एक सेक्शन ऐसा था जहां एक मूर्ति बनी हुई है। अब तो खैर क्योंकि मैं उसके बाद गया नहीं हूँ उस मंदिर में, लेकिन उस समय एक मूर्ति बनी हुई थी जिसको समाज, पूरा समाज मिहिर राज्य की मूर्ति मानता है, समझता है। चलिए मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि वो मिहिर राज्य की ही मूर्ति बनाई, वैसे तो वो मिहिर राज्य की मूर्ति नहीं है। जाम राजा जो दो अलग-अलग पीढ़ियों में हुए, उन राजाओं की तस्वीर जो आज भी जामनगर के संग्रहालय में मौजूद है, उन दो फोटो को लेकर के हमारे समाज में देवचंद्र जी और प्राणनाथ जी के नाम से प्रसिद्ध किया गया है। पर थोड़ी देर के लिए मान भी लिया जाए तब भी वहाँ जो मूर्ति बनाई है उसमें लिखा है महामती श्री प्राणनाथ जी प्रणामी धर्म के प्रचारक, श्री कृष्ण प्रणामी धर्म के प्रचारक, मध्यकालीन युग के संत, इस तरह से लिखा हुआ है। जब दुनिया इस तरह से जाएगी, देखेगी, तो क्या समझेंगे कि प्राणनाथ जी कौन है? कोई संत होंगे, मध्यकालीन संत होंगे। आज दसवीं उत्तर प्रदेश के शैक्षणिक माध्यम से जो हिंदी विभाग है, हिंदी में हिंदी साहित्य का इतिहास जो सबसे पहला ही पाठ है उसमें भी प्राणनाथ जी का नाम है, लेकिन वहाँ कवि के रूप में प्रस्तुत किया है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमारे समाज के तथाकथित अग्रगण्य लोगों ने प्राणनाथ जी की वही छवि बनाई। इसलिए हमें ये जानना और बताना, समझाना भी आवश्यक है कि प्राणनाथ जी वास्तव में कौन है। क्या कहा है? आनंद सागर नामक एक ग्रंथ है जिसमें कहा है कि प्राण रूपा प्रिया सर्वा तासाम नाथो अक्षरात परः तेनासौ ही नामना प्राणनाथो ख्यातः प्रियस्वरः। जो प्राण रूपा ब्रह्म प्रियाएं हैं, जिनको हम ब्रह्म सृष्टि कहते हैं, उनके जो नाथ हैं उनको प्राणनाथ कहा जाता है, जिनको ब्रह्म सृष्टियां बहुत ही प्रेम से प्राणनाथ कहते हैं, प्रियस्वर कहते हैं। तो इस हिसाब से प्राणनाथ कौन हुए? साक्षात अक्षरातीत। वाणी क्या कहती है? कहे सुंदरबाई अक्षरातीत से खेल में आया साथ, दो सुपन ए तीसरा दिखाया प्राणनाथ। सपने के दो ब्रह्मांड ब्रज और रास तथा ये तीसरा जो ब्रह्मांड है जिसको हम जागने का ब्रह्मांड कहते हैं, ये दिखाने वाले कौन हैं? प्राणनाथ जी हैं। तो प्राणनाथ जी को हमें लौकिक किसी संत साधु या महापुरुष के रूप में प्रस्तुत नहीं करना चाहिए। इससे पहले कि भी कई चर्चाओं में हम सुन चुके हैं और वर्षों से सुनते आ रहे हैं।
श्री जी स्वयं वाणी में कहते हैं कि रेहू नाही रेहू नाही सिद्ध साध संतरी भगत, नाहू वैष्णव अपरस आचार, जात कुटुंब कुल नीच ना ऊंच, नाहू वर्ण अठार। मैं अठारहों वर्ण में भी नहीं हूँ, किसी भी जाति के बंधन में नहीं हूँ, न मैं नीच हूँ न मैं ऊंच हूँ, मैं कोई साधु नहीं हूँ, संत नहीं हूँ, सिद्ध नहीं हूँ। और इतना होने के बावजूद भी हम जबरदस्ती उनको, उनकी गरिमा को घटाने पर तुले हुए हैं। मैंने कुछ दिन पहले की चर्चा में भी ये बात कही थी और आज पुनः दोहरा रहा हूँ कि यदि हम या दुनिया का कोई भी व्यक्ति मोहम्मद साहब की गरिमा को कम करने का प्रयास करता है, कोई मुस्लिम उसको बर्दाश्त नहीं करता है। आखिरी पैगंबर के अतिरिक्त और उससे छोटा पद वो नहीं लगा सकते। उनको कोई फकीर नहीं कहेगा, साधु बिल्कुल भी नहीं कहेगा ना। उनके लिए वो आखिरी पैगंबर है, खुदा के पैगंबर। उनको कोई फकीर के रूप में प्रस्तुत नहीं करेगा। जबकि हम तो श्री प्राणनाथ जी की बात कर रहे हैं जो साक्षात अक्षरातीत हैं, पैगंबर भी नहीं। उनको तो पैगंबर कहने में भी उनकी शोभा कम होती है। वैसे तो उनकी शोभा कम नहीं हो सकती कभी, पर गुनाह हमें तो लगेगा कि हम जिस अक्षरातीत की पहचान पूरे दुनिया में करानी चाहिए उनकी ही गरिमा को छोटा कर रहे हैं। कुछ दिन पहले की चर्चा में मैंने एक बात कही थी कि जो बुद्धिमती स्त्री होती है वह अपने पति को राजा की तरह रखती है, राजा के जैसा सम्मान देती है, तो वह स्वयं भी रानी की तरह रहती है और उसका भी सम्मान वैसा ही होता है। मूर्ख स्त्री पति को नौकर समझती है तो स्वयं भी नौकरानी की तरह रहती है, क्योंकि नौकर यदि पति है, हमारे यहाँ तो सीधे परंपरा है, स्त्रियों को तो विशेष रूप से कुछ ना करने पर भी डिग्री उनको मिल जाती है। डॉक्टर की पत्नी यदि अनपढ़ भी होगी किसी कारण से तो वो डॉक्टर आइन कहलाती है। पंडित की पत्नी भले ही उसको कुछ ना आता हो फिर भी वो पंडिताइन कहलाती है। तो यदि पति को नौकर मानेंगे, पत्नी भी वैसी ही होगी। और ये मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि जो प्राणनाथ हमारे आत्मा के प्रियतम हैं, उनको अक्षरातीत से निम्न यदि कोई भी दर्जा देंगे तो हम क्या कहलाएंगे।
हम कभी कोई भी ब्रह्म सृष्टि, कोई भी सुंदर साथ जो अपने आप को ब्रह्म सृष्टि मानता हो, कभी ये कहने का साहस कर सकता है या ये कहना स्वीकार कर सकता है कि आपके जो प्राण प्रियतम है वो पैगंबर है, अथवा आप किसी पैगंबर के अर्धांगिनी हो, कोई स्वीकार करेगा? आपके आराध्य तो एक साधु है, कोई स्वीकार करेगा? फिर ये कैसे स्वीकार किया जाता है कि प्राणनाथ जी कोई साधु या संत हैं? लोग मिहिर राज जी को, महामती जी को और प्राणनाथ जी को एक समझते हैं, या लोगों की वैसे तो क्या गलती, अगुवों का ही दोष है इसमें। इसीलिए हमारा ये कर्तव्य है कि बीतक में जिनकी शोभा के लिए चार बार अक्षरातीत, बाईस बार हक और 200 से अधिक बार राज्य शब्द का प्रयोग किया है, उनकी शोभा को यदि हम बढ़ा नहीं सकते, क्योंकि वो हमारी क्षमता नहीं है, पर कम से कम घटाने का तो प्रयास न करें। यहाँ शेख खिदर को समझा रहे हैं, जिन्होंने अभी तीन दिन पहले से ही चर्चा सुनना शुरू किया, वो कह रहे हैं कि जो देखो हकीकत उनकी तो पाओ परवरदिगार। और हम तो तीन दिन की बात नहीं है, हम तो कोई कोई सुंदर साथ ऐसे हैं जो तीस तीस वर्ष से, चालीस पचास पचास वर्ष से चर्चा सुन रहे हैं या चर्चा सुना रहे हैं। इसलिए हमारा ये परम कर्तव्य, अन्यथा क्या होगा? वाणी कहती है दुनी को आग एक है, अगुवों को आग दोए। जो सामान्य लोग हैं उनको तो केवल इसलिए पछताना पड़ेगा, पश्चाताप की अग्नि में जलना पड़ेगा कि उन्होंने श्री जी के स्वरूप की पहचान नहीं की। पर जो अगवे हैं उनको दुगनी अग्नि लगेगी कि उन्होंने पहली बात खुद भी नहीं पहचाना, और पहचान यदि थी भी तब भी किसी स्वार्थ के वशीभूत होकर के दुनिया को गुमराह किया। इसीलिए ऐसी स्थिति न आए। अब शेख खिदर ने जब वो पहचान के विषय में सुना तो श्री लालदास जी कहते हैं, शेख वैसे ही उठिया, असवारी करी तैयार। अब शेख खिदर ने और कोई तैयारी नहीं की, क्योंकि उनके मन में तड़प हुई अब कि मुझे जाना है उनसे मिलने के लिए। तो वैसे ही वहां से उठे और अपने घोड़े को लेकर के, अपनी सवारी को लेकर के गए, और जाते जाते रास्ते से ही खबर भिजवा दिया कि हम आपका दर्शन करने के लिए आ रहे हैं। और जब शेख इधर पहुंचे अपनी सारी सेना लेकर के, श्री जी को देखा, उन्होंने उनके चरणों में प्रणाम किया।
श्री जी ने भी उनके अंदर परम धाम की आत्मा को देखा और उसके बाद अब चर्चा होने लगी। कहते हैं होने लगी चर्चा कयामत का मजकूर, सनंद सुनी तिनने सब देखा हक जहूर। अब श्री जी के मुखारविंद से कयामत के विषय में चर्चा होने लगी और साथ में चर्चा चल रही है। चर्चा के बाद सनंद का उन्होंने गायन भी सुना। जब चर्चा सुनी, वाणी का गायन सुना तो उनको लगा, कहते सब देखा हक जहूर, उनको तो ऐसा लगा कि यहाँ तो अल्लाह का नूर पसरा हुआ है। अब यहाँ नूर का तात्पर्य क्या है? नूर में सब कुछ आ जाता है। आप नूर में मेहर को भी शामिल कर सकते हैं। नूर का तात्पर्य केवल प्रकाश नहीं है। वाणी क्या कहती है? नूर नाम रोशनी का दुनी जानत यों कर, सो तो रोशनी जिद अंधेर की, दुनी क्या पावे लदुनी बिगर। राज्य की शोभा, राज्य की मेहर, राज्य का इल्म, ये सब नूर में आ जाते हैं। तो ये सारी शोभा वहां पर छाई हुई थी। अब इस समय अज्ञानता रूपी दज्जाल ने अपने तरफ से पूरा जोर किया कि जो लोग आए थे शेख खिदर के साथ में उनमें ईमान ना आए। हुआ ये कि जब रामनगर के आसपास के लोगों को, विशेष रूप से एक गांव का नाम बताया है बेदड़ा, बेदड़ा नामक गांव था, उसमें मुस्लिम जनसंख्या अधिक थी। उन लोगों ने सुना कि शेख खिदर इन हिंदू वैरागियों को पकड़ने के लिए आ रहा है। उनको क्या लगा कि ये तो हमारे लिए सबाब पाने का समय है। सबाब कहते हैं पुण्य को, क्योंकि उनमें वैसे तो गलतफहमी है, भ्रम है, पर इतना माना जाता है कि दीन के राह में मदद करना सबाब का काम है, मतलब धर्म के राह में। और उनके हिसाब से धर्म की परिभाषा वही है कि हमारे सिद्धांत को जो नहीं मानता वो काफिर है, और उनको सजा देना, उनको परेशान करना, ये सबाब का काम समझते हैं। इसलिए बेदड़े के कुछ मुसलमान ये सोच करके इकट्ठा होकर के आए कि हम सब उन वैरागियों को पकड़ने में शेख खिदर की मदद करेंगे। अब उनको तो पता नहीं था कि इधर पासा पलट चुका है, परिस्थिति बिल्कुल अलग हो चुकी है। आकर के अपने तरफ से हो हल्ला करना शुरू कर दिया, आतंक मचाना शुरू कर दिया।
अब वहां श्री जी के सामने कुरान की टीका रखी हुई थी, तो उन बेदड़े के मुसलमानों ने इस बात का हल्ला मचाना शुरू कर दिया। कहते हैं, ए हिंदुओं को रवा नहीं, तुम क्यों चर्चा करो मोहम्मद कि तुम हिंदू होकर के मोहम्मद की चर्चा क्यों करते हो? ऐसा करने का तुम्हें अधिकार नहीं है, ऐसा करना तुम्हारे लिए उचित नहीं है। अब शेख खिदर ने जैसे ही ये देखा कि ये तो केवल मजहबी है, शरीयत की कट्टरता है, ये सुनने के लिए नहीं आए हैं, ये तो परेशान करने के लिए आए हैं। चूंकि शेख खिदर को श्री जी के स्वरूप की पहचान हो चुकी है, तो शेख खिदर ने बहुत गुस्सा किया और अपने सैनिकों को आदेश दिया कि ये जितने भी बेईमान लोग हैं, जितने भी हुड़दंग मचाने वाले हैं, इन सबको फटकार लगा करके यहाँ से मार भगाओ। अब जितने सैनिक थे शेख खिदर के, क्योंकि वे सब भी श्री जी की चर्चा सुन चुके थे, तो उन सब ने बेदड़े के मुसलमानों को फटकार लगाते हुए सभा से बाहर निकाल दिया। अब इन सब का मुंह काला हो गया। काला मुंह होने का तात्पर्य लज्जित होना, शर्मिंदे होकर के वहां से गए। अब कहते हैं, शेख सब साथ सो ले आया ईमान। अपने सभी सैनिकों को साथ में लेकर अब शेख खिदर श्री जी के चरणों में ईमान ले आते हैं। सबने तारतम्य ग्रहण किया और श्री जी की पूर्ण पहचान करके अपने डेरे में, अपने निवास स्थान में जहां उनकी छावनी लगी हुई थी वहां चले गए। और वहां से जा करके अब अगले दिन रामनगर का जो राजा था उससे मिलने गए और जाकर के कहते हैं, हैफ है राजा तुझको ऐसा पहलवान रहे इत। कहते हैं राजा तुम्हें धिक्कार है, यहाँ इतने बड़े महापुरुष रहते हैं, क्योंकि राजा के हिसाब से समझाना पड़ेगा। कहते हैं इतने बड़े महापुरुष रहते हैं और तुमने उनकी पहचान ही नहीं की। पहचान तो दूर, तुम तो उनका दीदार करने भी नहीं गए, दर्शन करने भी नहीं गए। कहते हैं तू तिनके दीदार को गया ना ही कब, तू कभी भी दर्शन करने के लिए नहीं गया, और जब दर्शन ही नहीं करता तो तुम्हें पहचान क्या होती। फिर कहते हैं तो मैं तुझको क्या कहूँ, तुझे पहचान ना भइलो अब, जब तू दर्शन करने के लिए ही नहीं गया।
जब गया नहीं तो चर्चा सुनने का सौभाग्य प्राप्त नहीं हुआ, जब चर्चा नहीं सुनी तो पहचान कैसे होगी। इसलिए मैं तुझे क्या ही कह सकता हूँ, बस इतना कह सकता हूँ कि तुझे केवल धिक्कार है कि तूने अपने समय को व्यर्थ में गंवा दिया। तो राजा ने क्या कहा, कहते हैं तब राजा बोलिया अब ही तुम करते पुकार, भली भई तुम ही फिरे, तुम ही करने लगे करार। अब राजा ने कहा कि अभी कुछ दिन पहले तक तो तुम उनको पकड़ने के लिए वहां से पुकारते हुए आ रहे थे, शोर करते हुए कि वैरागियों को मेरे हवाले कर दो। ये तो अच्छा हुआ कि तुम्हारी बुद्धि बदल गई और अब तुम उन्हीं का गुणगान गा रहे हो जिनको तुम पकड़ने के लिए आए थे। तो शेख खिदर ने क्या कहा कि हमें तो कुछ पता नहीं था, हमें उनकी पहचान नहीं थी। हाँ, हमें बादशाह का हुक्म हुआ और हुक्म का पालन करने के लिए हमें आना पड़ा, लेकिन जब हमने देखा, जब हमने उनका दीदार किया, जब हमने उनकी चर्चा सुनी, तो हमने क्या देखा, जब हम देखा हादिय को ए तहकीक बरहक, हमको भई पहचान हमारी सारी भानिसक। इतनी बात का निश्चय हो गया हमें कि यह ही निश्चित रूप से आखिरी जमाने के खाविंद हैं, यही आखिरुल इमाम मोहम्मद मेहदी हैं, यही हमारे परवरदिगार हैं और हम उनके गुलाम हैं। अब हम उनके गुलाम जो हमको ए फुरमाए, अब तो मैं उनका गुलाम हो गया हूँ। ये जो आदेश देंगे मैं उसी आदेश को मानूंगा, उसी आदेश का पालन करूंगा। और अब मैं यदि वो आदेश करते हैं तो उनके इमाम मेहदी के रूप में जाहिर होने की खबर भी बादशाह तक पहुंचाऊंगा, औरंगजेब तक पहुंचाऊंगा। ऐसा कहकर अब वहां से वो चले गए। राजा के पास जो लोग थे दज्जाल के स्वरूप, दरबारी कुछ पंडित थे, वे अब बातें बनाने लग गए। कहते हैं कि महाराज इनके पास कोई ऐसी भुरकी है, भुरकी मतलब राख कह सकते हैं, कोई चूर्ण। कहते हैं कि जो वैरागी हैं उनके पास कोई भुरकी है, जो भी जाता है प्रणाम करता है तो वो जादुई भुरकी उनके ऊपर डाल देते हैं थोड़ी सी, गुप्त रूप से छिपा करके, तो उस जादू के प्रभाव से लोग सम्मोहित हो जाते हैं और जो भी उनके पास जाता है उनके वशीभूत हो जाता है। कहते हैं है इनके पास भुरकी सो हाथ रहे मोमिन, जो इनके अनुयायी हैं तो वे सब वैरागी अपने हाथ में भुरकी लिए रहते हैं, कोई भी जाता है तो उनके सिर पे धीरे से वो डाल देते हैं, फिर कहते हैं सोई उनका होत है तुम समझियो सोहबत में। कोई भी व्यक्ति जाता है तो वह उनकी ही संगति में हो जाता है, उनकी ही बात करने लगता है। लेकिन राजा कहता है कि यदि मैं नहीं जाऊंगा, एक मुस्लिम सैनिक अधिकारी मुझे फटकार लगा करके गया है, लानत दे करके गया है, नहीं भी जाऊंगा तो भी बदनामी हो जाएगी, इसलिए जाना तो आवश्यक है। पर कहते हैं राजा कहे मैं जाऊंगा, बैठो ना सोहबत में, पास में नहीं बैठूंगा, मैं भुरकी डालने का मौका ही नहीं दूंगा, बस दूर से दर्शन करूंगा। इतना सिर्फ इस बात के लिए कि शेख खिदर को बाद में फिर से कहने का मौका ना मिले। अब दूसरे दिन राजा जाता है और अपने तरफ से पहले तो निमंत्रण भिजवाता है कि श्री जी सहित सब सुंदर साथ मेरे यहाँ पधारें और मैं सबके लिए भोजन की व्यवस्था करना चाहता हूँ। श्री जी सहित सब सुंदर साथ के लिए भोजन की व्यवस्था की अपने दरबार के पास के एक बाग में, एक बगीचे में। और जब श्री जी पहुँचे, सब सुंदर साथ भोजन कर रहे, तो दूर से ही श्री जी को उन्होंने देखा और सुंदर साथ सहित श्री जी का उसने दर्शन किया। पास में नहीं गया क्योंकि डर था कि कोई भुरकी डाल देगा, मैं भी उनके वशीभूत हो गया तो, मैं भी शेख खिदर की तरह बात करने लगा तो, इसीलिए अब कहते हैं हादी के सन्मुख खड़ा रहा न बैठा जे। श्री जी के पास वो जाके बैठे भी नहीं और खड़े भी नहीं हुए। कहते हैं दिल में दहशत इनको जिन अपने करें ए। राजा के मन में ये डर था कि ये जो सुंदर साध है और श्री जी, ये कहीं वो भुरकी डाल करके भस्म जिसको कहा जाता है, वो भस्म डाल करके हमें अपने वशीभूत ना कर लें। और बस उसने उतना ही लाभ प्राप्त किया दर्शन का, दूर से दर्शन करने का। कहते हैं ओ ऐसे ही पीछा फिरा सुनी न चर्चा कान, बिन अंकुरे क्या करे कर न सका पहचान। क्योंकि निस्बत नहीं है तो वो पहचान नहीं कर सके।
अब शेख खिदर श्री जी के पास आए अनुमति मांगने के लिए कि श्री जी साहब अब आप हमें आदेश दीजिए कि हम क्या करें, हमें आपके स्वरूप की पहचान है, पर जाना तो पड़ेगा, जाने की आवश्यकता है यहाँ से। और दूसरी बात, क्योंकि बादशाह ने भेजा है आपके बारे में मालूम करने के लिए, तो हम क्या लिखें, बादशाह तक हम क्या उत्तर दें। श्री जी ने कहा कि तब कहा हादी ने तुमको क्या कहे हम, जैसा तुम्हारी अकलें देखा होए हमें तुम। श्री जी ने कहा कि हमें आपको समझाने की क्या आवश्यकता है, आपने जो देखा है, जो जाना है, जो सुना है और जितनी पहचान की है वही लिख करके, कोई कुछ बढ़ा करके लिखने की ज़रूरत नहीं है, कुछ घटाने की आवश्यकता नहीं, जैसा दिखा आपको जितनी पहचान हुई उतनी लिख करके दीजिए। आपको क्या लगता है शेख खिदर ने क्या लिखा होगा कि ये तो एक वैरागी है, ऐसा तो नहीं लिखा होगा। क्या लिखा होगा उन्होंने? आखिरुल इमाम मोहम्मद मेहदी साहिब जमाम, यही आखिरी जमाने के खाविंद हैं और कयामत अब जाहिर हो चुका है, इसी तरह से लिखा होगा, क्योंकि उनको ईमान है। हमें धनी के प्रति ईमान नहीं है, हमें कहीं ना कहीं अपना व्यवसाय चमकाना है। यदि हम श्री जी को अक्षरातीत कह देंगे, प्राणनाथ जी को अक्षरातीत कह देंगे, तो फिर हमें वाणी की चर्चा करनी पड़ेगी। वाणी की चर्चा करेंगे तो लोग सुनने के लिए कम आएंगे, सुनने के लिए कम आएंगे तो व्यापार हमारा कैसे चमकेगा। पर यहाँ शेख खिदर ने ये तो नहीं सोचा होगा कि मुझे जिस बादशाह की नौकरी करनी है, यदि मैं उसी को कुछ सिखा रहा हूँ तो मुझे नौकरी से निकाल भी सकता है, ये भी नहीं देखा होगा। कुछ लोग थे उस समय भी, जैसे फतेह अल्लाह का प्रसंग आया। फतेह अल्लाह ने क्या कहा कि बात तो सही है, पर जब तक बादशाह नहीं मान लेता तब तक हम इसको स्वीकार नहीं कर सकते। शेख खिदर के मन में भी तो ऐसा आ सकता था ना कहीं ना कहीं कि बादशाह नहीं मानेगा तब तक हम कैसे स्वीकार कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि उनके अंदर परम धाम की ब्रह्म सृष्टि है, इसीलिए श्री जी के स्वरूप पर पूर्ण ईमान है। इससे इतना तो पता चलता है कि जो भी परम धाम की ब्रह्म सृष्टि होगी वह प्राणनाथ जी के स्वरूप को साक्षात अक्षरातीत के रूप में पहचान करेगी। इसके अलावा आत्म जागृति का ब्रह्म सृष्टियों के लिए कोई और दूसरा उपाय है ही नहीं, कोई दूसरा उपाय नहीं है। आप महापुरुष कह करके कितने ही गुणगान गा लीजिए, उनको एक साहित्यकार कह करके कितनी ही बड़ी महिमा कह दीजिए, पर वाणी क्या कहती है?
कि तारीफ मोहम्मद मेहदी की ऐसी हुई ना होसी क्या है, कई हुए कई होएसी पर किन ब्रह्मांडों ना है। आज तक इस ब्रह्मांड से पहले कितने ब्रह्मांड बन चुके होंगे? वैसे देखा जाए तो इसको अट्ठाईसवां कलयुग कहा जाता है ना, पर अट्ठाईसवां कलयुग कैसे? ये सातवां वैवस्वत मनवंतर है। इससे पहले छह मनवंतर हुए। प्रत्येक मनवंतर में लगभग लगभग छिहत्तर चतुर्युगी होते हैं। मतलब इतनी बार सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग, कलयुग बीतता है। तो इस तरह से सात बार ये चक्र पूरा हो चुका है, छह बार, और ये सातवें का अट्ठाईसवां कलयुग है। कितने ब्रह्मांड बन चुके हैं, कितने भविष्य में होंगे, क्योंकि प्रवाह रूप से अनादिकाल से चला आ रहा है, अनंत काल तक ये चलने वाला है। पर कोई भी श्री प्राणनाथ जी के जैसा न था, न है और न होगा, कभी भी नहीं हो सकता। तो शेख खिदर ने ये पहचान की है। और मैं बार-बार यही कहूँगा कि जो भी परमधाम की ब्रह्म सृष्टि होगी वही श्री प्राणनाथ जी के स्वरूप की पहचान करेगी। दूसरे लोग उनको संत कवि या महापुरुष के रूप में ही देखेंगे। और जो वाणी पढ़ने के बाद भी या दूसरे को वाणी समझाते हुए भी प्राणनाथ जी को संत कवि महापुरुष भक्त या गुरु के रूप में प्रस्तुत करते हैं, उनको पश्चाताप की अथवा प्रायश्चित की अग्नि में जलना ही पड़ेगा। जैसा कि वाणी कहती है कि सोई जले जो मोल करे और सुनने वाला भी जल मरे। कोई उनके स्वरूप को, उनकी शोभा को कम करने का प्रयास करता है तो उसे भी प्रायश्चित की अग्नि में जलना पड़ेगा। और कोई सुन करके चुपचाप कोई प्रतिक्रिया नहीं करता है, चुपचाप सुना रहता है, सुनता रहता है आराम से, तो उसको भी प्रायश्चित की अग्नि में जलना पड़ेगा। तो अब शेख खिदर ने कुछ दिन श्री जी के सानिध्य में रहने के बाद वहां से जाकर के पत्र लिखा। कहते हैं, केतेक दिन शेख रहा लिख भेजी पहचान। उन्होंने श्री जी की पहचान लिख करके पुरदल खान के पास पहुंचाई, और जो कि पुरदल खान से बाद में औरंगजेब बादशाह तक पहुंची। कहते हैं केतेक लोग शेख के रह गए। शेख खिदर के साथ में जिन लोगों ने श्री जी से तारतम्य ज्ञान ग्रहण किया था, उनमें से कुछ सैनिकों का तो श्री जी पर इतना अटूट प्रेम और अटूट विश्वास था कि वे श्री जी को छोड़कर जा ही नहीं पाए। हमने कल भी विश्वास और अटूट विश्वास की बात सुनी थी, इसलिए मैं उस चीज़ को दोहरा नहीं रहा हूँ। तो कुछ सैनिकों में इतना विश्वास था कि वे श्री जी के चरणों में ही रह गए। उनमें से एक भिखारी दास जी भी हैं, पर क्योंकि वो शेख खिदर के एक अधिकारी हैं, उनका एक कर्तव्य कहीं ना कहीं रोक रहा था, इसलिए भिखारी दास जी शेख खिदर को उनके गंतव्य तक पहुंचाने के लिए गए और वहां तक पहुंचा करके पुनः धामधनी के चरणों में लौट आए और अकेले नहीं लौटे। कहते हैं कबीला अपना लियाइया सब सौंप्या हादी को, अपना संपूर्ण परिवार लेकर के आए और अपना सब कुछ धामधनी के चरणों में समर्पित कर दिया। अब क्या हुआ? कहते हैं फिर अहदी गुलाम मोहम्मद दौड़ा धमोनी से। अब इसके बाद गुलाम मोहम्मद जो धमोनी नाम के स्थान में रहता था, उसने सुना कि बादशाह ने वैरागियों को पकड़ने की बात की है। उसके मन में लोभ आया कि यदि मैं ये काम करूंगा तो बादशाह मेरी पदोन्नति कर देगा, मतलब आज के हिसाब से प्रमोशन कर देगा। इसलिए कहते हैं तिनने सुनी बातें वास्ते लोभ के, बादशाह का प्रिय बनने की चाहत में उसी लोभ में वहां से वो दौड़ा। और ये जिस पुरदल खान ने शेख खिदर को भेजा था उसी पुरदल खान के वंश का था, परिवार का संबंधी था। और अब उसने अपना संदेशवाहक भिजवाया पुनः किसके पास? रामनगर के राजा के पास, कि राजा से जाकर के कह दो कि हम वैरागियों को पकड़ने के लिए आए। अब वही घटना दोहराई जा रही है। पहले शेख खिदर आए, अब ये आ रहा है गुलाम मोहम्मद। अब ये सुनकर के राजा डर गया कि जब तक ये हिंदू वैरागी रहेंगे तब तक तो बादशाह का कोई ना कोई सैनिक या कोई ना कोई अधिकारी आता जाएगा। और जैसा कि हमने पहले भी सुना था कि उस समय ये नियम था, जब तक ये राज शासन था तो एक राजा किसी दूसरे राज्य में जाता था आक्रमण इत्यादि के लिए, युद्ध के लिए। यदि युद्ध होता है तो तब तो फिर भी क्योंकि दोनों तरफ का नुकसान होता है, लेकिन युद्ध न होने की स्थिति में संधि अथवा वार्तालाप की अवस्था में जिसके तरफ से प्रस्ताव रखा जाता था पूरा का पूरा खर्चा उसी को ढोना पड़ता था।
अब रामनगर का राजा सोच रहा है कि जब तक ये वैरागी यहाँ रहेंगे तब तक कोई ना कोई आता ही रहेगा, इसीलिए अब उन्होंने सोचा कि इनको हम अपने यहाँ नहीं रखेंगे, हम यहाँ से जाने के लिए बोल देते हैं, क्योंकि बार-बार इस तरह के की मानसिक यातना हम नहीं झेल सकते। अब राजा ने अपने एक व्यक्ति को भेजा, अपने एक सेवक को भेजा और कहलवाया, कहते हैं तुम जाओ हमारे देश से, हम सह न सकें खर खसें। कहते हैं आप लोगों की वजह से हमें बहुत सारी परेशानियां हो रही है, बहुत सारी दिक्कतें आ रही है, इसलिए हम और यातना नहीं झेल सकते, इसलिए आप अब हमारे देश से निकल जाइए, चले जाइए। अब श्री जी ने अनुभव किया कि राजा के मन में औरंगजेब के प्रति बहुत अधिक डर है, उसमें यह आत्मविश्वास ही नहीं है, और दूसरी बात मेरे स्वरूप की पहचान भी नहीं है, पहचान होती तब भी हिम्मत करते। इसलिए अब श्री जी ने निर्णय लिया कि यहाँ से निकल करके जाना है। तब वहाँ से उठ चले जिमी देखी जहर। अब श्री जी को वह स्थान जहर की तरह अर्थात विस्मय दिखाई पड़ी। विस्मय क्यों कहा गया है? देखिए, साधुओं में एक प्रवृत्ति होती है, संतों में, कि ऐसा कहा जाता है कि ऐसे स्थान में नहीं जाना चाहिए जहां पर नेत्रों से स्नेह नहीं निकलता है अथवा नेत्रों से स्नेह नहीं प्रकट होता है। किसी साधु ने कहा कि ऐसे स्थान पर मत जाइए जहां नेत्रों से स्नेह नहीं प्रकट होते, भले ही वहां पर आसमान से कंचन की अर्थात सोने की ही वर्षा क्यों न हो रही हो। और जिनको देखने से, जिनकी आंखों में देखने से हमें शांति की प्राप्ति होती है, हमें ऐसे लोगों की संगति करनी चाहिए। ये बात तो वाणी भी कहती है कि जेणे दर्शने नेत्र ठरे, अने वचन कहे ठरे अंग, अनेक विघ्न जो उप-, उपजे पर मुकिए नहीं साध संग। पर यहाँ उल्टी अवस्था है। अब जिनको, जैसे हम भी लोक व्यवहार में भी क्या करते हैं, हर किसी के यहाँ तो चले नहीं जाते, उनके वहाँ जाते हैं जिनको हम अपना मानते हैं। कुछ मांगना भी हो तो हर किसी से नहीं मांगते, उससे मांगते हैं जिनमें अपनापन होता है। अब जो व्यक्ति आपको बोझ समझ रहा है और केवल मन ही मन नहीं समझ रहा है, अब तो उसने प्रकट रूप में अपने सैनिकों को भेज दिया है, कि आप यहाँ से चले जाइए। तो वहाँ रुकना अब बहुत अधिक कष्टप्रद लग रहा था, इसलिए श्री जी ने सुंदर साथ को कहा कि अब हम यहाँ से निकलते हैं। अब वहाँ से उठे, रामनगर से निकल करके विक्रम संवत सत्रह सौ उनतालीस और अगहन महीना है, मतलब फागुन का महीना समझ सकते हैं। रामनगर से चलकर चार दिन की यात्रा करके गढ़ा नामक स्थान में पहुंचे। वहां एक बगीचा था, उस बाग में श्री जी सहित सुंदर साथ ठहरते हैं। तो जो गुलाम अहमद रामनगर जाना चाहता था, जब पता चला कि वैरागी यहाँ से उठ करके चल दिए हैं, तो उनका पीछा करते हुए वो भी अपने कुछ सैनिकों के साथ में रामनगर पहुंचा। पांच ही लोग थे, पांच ही सैनिक थे, बाकी सैनिकों को कहीं रखा होगा शायद। तो गुलाम मोहम्मद के सैनिक आए और अब श्री जी सहित सुंदर साथ के साथ वो बहस करने लग गए। पांच ही लोग हैं, सीधे युद्ध तो नहीं कर सकते, पर हाँ उन्होंने सुंदर साथ को रोके रखा, आगे कहीं बढ़ने नहीं दिया। इतने में संयोग से ऐसा हुआ कि देवकरण जी पहुंचे। देवकरण जी कौन है? छत्रसाल जी के दीवान और रिश्ते में भतीजे कहे जाते हैं। तो देवकरण जी वहां पर पहुंचे और उन्होंने उन सैनिकों से बात की, क्योंकि पहले से ही वो राज परिवार से संबंधित हैं, चूँकि छत्रसाल जी के दीवान हैं, भतीजे भी हैं, तो क्षत्रिय हैं, कहीं ना कहीं एक योद्धा भी हैं। उन्होंने सैनिकों को रोके रखा, बातें होने लगी और एक दो घंटे की बात नहीं है, चार प्रहर तक, यूं समझ लीजिए कि पूरा दिन, चार प्रहर में बारह घंटे होते हैं, तो इतने समय तक सुंदर साथ उन सैनिकों से उलझे रहे। श्री जी ने उनको सनंद की वाणी सुनाई, चर्चा सुनाई। तो जब चर्चा सुनी, श्री जी के मुखारविंद से कुछ उदाहरण सुने, प्रसंग प्रमाण सुने, तो सुनते ही वे श्री जी के चरणों में नतमस्तक हो गए। कहते हैं कि सनंदे हादी ने कही, सुनते ही हुए जेर, दिन उगते पहले भगे, बड़ी हुई हमें खेर। ये रात भर इस तरह से बातें हुई। सनंद सुन करके अब सुबह सुबह दिन उगने से पहले ही ये कहते हुए भाग गए वहां से कि ये तो अल्लाह की बड़ी कृपा है बड़ी मेहर है कि हमसे कोई गलती नहीं हुई, हमने इन सभी वैरागियों को किसी भी तरह की कोई यातना नहीं दी, ये तो खुदा ने हमें बचाया। यदि हमसे कोई गलती होती, हमने किसी तरह से इनको पीड़ा पहुंचाई होती, तो फिर हमारा बहुत बुरा होता। कहते हैं ये तो बलि खुदाए का। बलि जो शब्द है, शुद्ध शब्द है, वली ए खुदा अथवा वली उल्लाह। वली उल्लाह का अर्थ क्या होता है? जो खुदा का सच्चा फकीर हो अथवा जो परमात्मा से सच्चा प्रेम करने वाला हो, उसको कहा जाता है वली उल्लाह। तो इसका सीधा तात्पर्य है ऐसा व्यक्ति जिसकी खुदा से दोस्ती है। खुदा से दोस्ती का तात्पर्य ये हुआ कि उस अवस्था तक पहुंचे हैं, खुदा का दीदार किया है, अनुभव किया है, साक्षात्कार किया है। तो उन लोगों ने ये सोचा कि ये तो वली उल्लाह है और अच्छा हुआ कि हमसे बेअदबी कछु हुए, हमने हमारे तरफ से कोई बेअदबी, बेअदबी मतलब अपमान, दुर्व्यवहार, हमारे तरफ से कोई अपमान नहीं किया गया, ये तो खुदा की हम पर बहुत मेहर है। यदि हमने कुछ ऐसा किया होता तो क्या होता, तो होता बुरा हमारा, हम ठौर न पावे सोए। फिर हमारा बहुत बुरा होता, हमारे रहने का कोई ठिकाना ही नहीं होता, क्योंकि जो खुदा के दोस्त के साथ में, वली उल्लाह के साथ में दुर्व्यवहार करके हम भला कहाँ जाते। इस तरह से कहते हुए वहां से भागे। अब श्री जी उस बाग से चलकर गढ़े में पहुंचे। वहां भगवंत राय का बेटा हाकिम राय नाम का एक व्यक्ति था। उसके दिल में क्या विचार आया, कहते हैं उनने दिल में यो लिया, लूट लेऊं वैरागिन। ये बड़ी विडंबना है। कोई ईसाई व्यक्ति किसी पादरी को लूट, लूटने के विषय में नहीं सोचता होगा, कोई भी मुस्लिम किसी मौलवी को लूटने के विषय में नहीं सोचता होगा, पर ये एक विडंबना है कि हाकिम राय एक हिंदू होकर के भी श्री जी सहित सुंदर साथ को लूटने की कोशिश कर रहा है, जबकि ये सब वैरागी वेशभूषा में, फकीरी वेशभूषा में है। तो ये तो इसको क्या कह सकते हैं, मानसिक दिवालियापन है।
तो कहते हैं यही हराम खोरी के लोगों आगे कहे सुकन। हराम मतलब पाप होता है ना, तो उसने पाप कर्म का विचार किया और अपने आदमियों के बीच में, उसके जो दूसरे आदमी थे उन आदमियों के बीच में ये बात उसने कही। तो वहीं जहाँ श्री जी ठहरे थे पास में एक गंगाराम वाजपेयी नाम के व्यक्ति थे, उनका निवास था, उनका घर था, और वे श्री जी से चर्चा सुनने के लिए दो बार आ चुके थे। अब कहीं ना कहीं बात फैल गई होगी, हाकिम राय के लोगों से एक दूसरे में बात फैली, उन और उनके माध्यम से गंगाराम वाजपेयी को पता चला कि हाकिम राय इन वैरागियों को लूटने की सोच रहा है। उन्होंने जाकर के हाकिम राय को कहा, समझाया कि ये जो महात्माओं को लूटने का विचार है, तुम ऐसा विचार क्यों कर रहे हो, तुम ऐसा काम क्यों कर रहे हो? यदि तू एक हिंदू होकर के हिंदू वैरागियों को लूटेगा तो स्वयं ही बदनाम हो जाएगा, वैरागियों को लूटते होएगा बदनाम। और दूसरी बात कहते हैं कि ये ऐसे कोई वैरागी नहीं है कि इतने कमज़ोर हो कि तुम इन्हें आसानी से लूट लो। यदि तुम इन्हें लूटने की कोशिश करोगे, ये आत्मरक्षा में कुछ तो करेंगे। अब लगभग पाँच हजार की जमात है और एक किसी गांव का चौधरी है, उसके पास कितने लोग होंगे? ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह बीस पच्चीस। पाँच हजार लोग यदि पच्चीस लोगों को गुदगुदी भी करेंगे तो भी काम हो जाएगा, मारने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और वो भी करने की ज़रूरत नहीं है, चेहरे को कठोर बना करके खड़े भी हो जाएंगे ना, तब भी हिम्मत नहीं आएगी। अब गंगाराम वाजपेयी जी ने समझाया, कहते हैं और ए ऐसे नहीं जो कोई लूट ले, मरे मारेंगे तुम। वो यदि उनमें से कुछ लोग की मृत्यु होती है तब भी वे तुम्हें भी मार डालेंगे। इसलिए काहे को भूल के सुकन मुंह से काट दिखाओ हम, ऐसे कटु वचन, ऐसे पापमयी वचन तुम क्यों निकालते हो, ऐसे पाप का विचार तुम क्यों करते हो। इस तरह से उन्होंने धमकाया। अब उसी दिन, उसी दिन से उस गढ़ा नामक स्थान को लानत लगी। क्यों लगी? क्योंकि जहां पर ब्रह्म मुनियों परमहंसों के साथ में बुरा व्यवहार होता है, ऐसे स्थान को लानत लगना स्वाभाविक है।
ये ऐसा नहीं है कि श्री जी ने कोई श्राप दे दिया और ऐसा कर दिया। मूल स्वरूप राज्य के लिए तो सुर असुर सबों को एपति सब पर एक ही दया, पर कर्म फल भी तो कोई चीज होती है। जो ब्रह्म मुनियों के लिए यदि ऐसा पाप सोचता हो तो उस पाप का फल उन सभी लोगों को भोगना आवश्यक था। तो गढ़े नामक स्थान को कैसी लानत लगी, कहते हैं लागी लानत गढ़े को उस दिन से हुआ ख्वार। उस दिन से गढ़े का पतन हो गया और सो रोज कयामत लो ठौर न आवे लगार। अब ऐसी लानत लगी गढ़े को कि कयामत तक भी वह उस पतन से उबर नहीं सकता, उसका उद्धार नहीं हो सकता। आज भी गढ़ा जो स्थान है बंजर पड़ा हुआ है, पूरी तरह से बंजर है, किसी प्रकार की खेती भी नहीं होती है। तो ऐसी लानत लगी उस स्थान को। अब आगे श्री महामती श्री लालदास जी कहते हैं कि श्री महामती कहे ए साथ जी, ए गढ़े की बीतक। ये गढ़े का वृत्तांत था, ये प्रबोधित करने के लिए, ये समझाने के लिए कि किसी भी ब्रह्म मुनि के साथ में बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए, दुर्व्यवहार नहीं करना चाहिए। हमने शेख की दर के प्रसंग को भी सुना। अब कहते हैं कछुक पीछे रही है सो कहो हुक्म हक। अब गढ़े के वृत्तांत को बताते हुए थोड़ा सा प्रसंग रामनगर का छूट गया है, जिसके विषय में आगे वर्णन करने जा रहे हैं। अब रामनगर में किस तरह से, क्योंकि अभी तो देवकरण जी का हमने केवल नाम ही सुना है। देवकरण जी जो कि छत्रसाल जी के दीवान हैं, बुंदेलखंड के रहने वाले हैं, वो किस कारण से आए हैं। इसी तरह से रामनगर में किस किस की जागनी हुई है और आगे चल करके देवकरण जी के माध्यम से कैसे महाराजा छत्रसाल जी तक खबर पहुंचती है, जिनके अंदर परमधाम की सकुंडल की आत्मा है। देवचंद्र जी ने अपनी जागनी यात्रा के क्रम में उनके द्वारा जब जागनी हो रही थी तभी उनके मन में भी था कि सकुंडल सकुमार की जागनी होनी है। अब इतने लंबे प्रयास के बाद, इतने लंबे प्रतीक्षा के बाद किस तरह से अब श्री जी सकुंडल के पास पहुंचने वाले हैं, उसमें देवकरण जी किस तरह से माध्यम बनते हैं, वो सारी बीतक सुनेंगे हम कल। अभी के लिए समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। श्री महामत कहे ए साथ जी, ए गढ़े की बीतक, कछुक पीछे रही है, सो कहूँ हुक्म हक, सो कहूँ हुक्म हक। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सदगुरु महाराज। प्रणाम।